Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट का mock allotment जारी हो चुका है। इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि mock allotment क्या होता है, इसका first round का जो शेड्यूल चेंज हुआ है, रिवाइज्ड शेड्यूल क्या है, mock allotment की Cutoff क्या गई है, अभी आपको किस प्रकार से ऑप्शन चेंज करना चाहिए ताकि आपको अच्छी कॉलेज मिल सके। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका कि mock allotment क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि mock allotment में आपको ये दिखाया जाता है कि आप कौन सी पोजीशन में हैं, आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, कौन सी कॉलेज की क्या Cutoff रही है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने कॉलेज चेंज कर सकते हैं, ऑप्शन आप चेंज कर सकते हैं। इन ऑप्शन में आप न्यू ऑप्शन तो इंटर नहीं कर सकते, लेकिन जो आपने ऑप्शन फिल किए हैं उसको इंटरचेंज कर सकते हैं, किसी कॉलेज को ऊपर कर सकते हैं, किसी कॉलेज को डाउन कर सकते हैं, किसी कॉलेज को डिलीट कर सकते हैं। तो इस Cutoff के अकॉर्डिंग आप अपने मनचाही कॉलेज फिल कर सकते हैं, ऑप्शन फिल कर सकते हैं इसमें। तो ये होता है mock allotment. अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि इसका शेड्यूल क्या है। तो इसका जो शेड्यूल है वो mock allotment का जो रिजल्ट है वो फोर्थ फरवरी 22 को आ चुका है। अभी जो आपने ऑप्शन चेंज करना है वो आप कर सकते हैं। लास्ट डेट रहेगी सेवन्थ फरवरी 22 सुबह आठ बजे तक, यानी कि सुबह आठ बजे तक इन ऑप्शंस को आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं कि इसका रिजल्ट कब आएगा। तो इसका जो फाइनल राउंड का, first round का रिजल्ट आएगा वो सेवन्थ फरवरी 22 को आएगा। इसके बाद में आपने एक्सरसाइज देने हैं, जो फोर ऑप्शन होते हैं, first option, second option, third option और फोर्थ ऑप्शन। फर्स्ट ऑप्शन में ये है कि आपको जो seat मिल गई उससे आप संतुष्ट हैं, फर्दर counseling में आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं तो ऑप्शन वन आपको क्लिक करना है यहाँ पर। ऑप्शन टू में ऑप्शन टू में यह है कि seat मिली है उसको ज्वाइन कर रहे हैं और नेक्स्ट राउंड में भी आगे आप counseling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। ऑप्शन थ्री ये होता है कि जो कॉलेज आपको मिली है उससे संतुष्ट नहीं, आप इस पर admission अभी नहीं लेना चाह रहे हैं, आगे की counseling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। और ऑप्शन फोर ये होता है कि आपने सब कुछ क्लियर कर लिया है, अभी आप इस counseling से बाहर निकलना चाहते हैं। तो ये चार ऑप्शन आपको देने हैं यहाँ पर। तो ये ऑप्शन एंट्री हो गए, ये सेवन्थ फरवरी से लेके नाइन फरवरी ट्वेंटी टू तक रहेगा। इसके बाद में चॉइस वन और टू के लिए जिन कैंडिडेट ने चॉइस वन और टू ये अवेल किया है उनके लिए पेमेंट करना है fees का। पेमेंट रहेगा आठ से लेके दस फरवरी ट्वेंटी टू शाम चार बजे तक।
इसके बाद में बात करते हैं कि जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने हैं, admission लेटर डाउनलोड करना है, के ई ऑफिस रिपोर्ट करना है, जो चॉइस वन के कैंडिडेट हैं उनकी डेट रहेगी एट से लेके tenth February. Last date reporting रहेगी इलेवेंथ फरवरी ट्वेंटी टू पाँच बज के तीस मिनट से पहले पहले। तो ये तो हो गया इसका शेड्यूल। अब हम इस मॉक अलॉटमेंट की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। तो इसमें जो कट ऑफ गई है इस बार श्रीदेवी medical college टमकूर, जो बेंगलो बेंगलोर से टू आवर्स की जर्नी है, ये सबसे डाउन कट ऑफ गई है। हालांकि प्रीवियस ईयर में इसकी कट ऑफ अप जाया करती थी, इस बार ये टमकूर की जो ऑल इंडिया रैंक गई है thirty five thousand forty two rank पर गई है 568 मार्क्स पर। रमैया सबसे टॉप का कॉलेज है कर्नाटका का, उसकी कट ऑफ भी काफ़ी हाई गई है, यानी कि government Cutoff के बराबर गई है। ऑल इंडिया की जो government Cutoff रही उसके बराबर गई है 15,025 रैंक 610 मार्क्स। अब बात कर लेते हैं सेंट जॉन, जो स्टूडेंट की चॉइस होती है, fees ज़्यादा होने के बावजूद भी government को छोड़ते हैं और इस कॉलेज को लेते हैं। इसकी रैंक है seven thousand seven hundred ninety eight, six thirty two marks. Khaja Bande Gulbarga, चार कॉलेज हैं कर्नाटका के जिनकी हाई fees है 16 से लेके 20 लाख तक। तो इसमें सबसे कम fees की जो ख्वाजा बंदे गुलबर्गा की कॉलेज है उसकी cut off fifty four thousand nine hundred twenty two रही है 538 मार्क्स पर। तो ये मॉक अलॉटमेंट की कट ऑफ है। First round का जो फाइनल अलॉटमेंट रहता है कट ऑफ तकरीबन सेम सी रहती है, इसमें चेंज होने की संभावना बहुत ही कम रहती है। तो आप इसको एक कॉलेज, इंडिविजुअल कॉलेज की जो कट ऑफ है वो चेंज होती रहती है फाइनल अलॉटमेंट में, लेकिन जो लास्ट कट ऑफ रहेगी वो यही रहने की संभावना है, क्योंकि इसमें नई एंट्री, नए ऑप्शन आप फ्रेश फिल नहीं कर सकते हैं। अब मॉक अलॉटमेंट के रिजल्ट के अकॉर्डिंग आप अपने चॉइस से चेंज करके कैसे बेहतर कॉलेज ले सकते हैं, तो इसमें सभी कॉलेजेस की कट ऑफ दी गई है। आपके कॉलेज ऊपर के कॉलेजेज हैं, अच्छे कॉलेज हैं, उनको आप पहले फिल करें, उसके बाद वाले कॉलेज आप बाद में फिल करें। तो ये इस प्रकार का अभी अलॉटमेंट के रिगार्डिंग एक वीडियो था और बाकी इसके बारे में अपडेट मिलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।